Hello everyone, welcome to our channel Everyday Life. आज की हमारी रोचक और उपयोगी जानकारी है डिफरेंस बिटवीन पत्थर के फूल एंड पत्थर के फूल। यहाँ आप देख सकते हैं ये दोनों ही भारत के दो भिन्न राज्यों से खरीदे गए पत्थर के फूल हैं। आज हम इनकी समानताओं और अंतर के विषय में जानेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। आज सबसे पहले ये पत्थर के फूल जो भारतीय पश्चिमी घाट और उसके आसपास के क्षेत्रों में मिलते हैं। इस पत्थर के फूल को हम अपनी श्रृंखला Lesser Known Spices of India में भी शामिल कर चुके हैं। यह एक लाइकन यानी काई है। लाइकन वनस्पति जगत में एक जीवन शैली है जिसमें एल्गा और फंगस एक साथ जीवन जीते हैं, जिसमें एक भोजन बनाता है, दूसरा उसे पोषक तत्व तथा सहारा देता है। इस तरह के जीवन शैली को बायोलॉजी में सिम्बायोटिक पार्टनरशिप कहा जाता है। ये लाइकन समुद्री क्षेत्रों में पत्थरों में उग जाती है और इसका वैज्ञानिक नाम परमोट्रेमा परलेटम है। अपने विशिष्ट फूल जैसी गंध और स्वाद के कारण यह उन क्षेत्रों में बहुत से स्थानीय मसालों के मिश्रण में उपयोग में लाई जाती है। महाराष्ट्र के गोडा मसाला तथा काले पाव भाजी मसाले का यह अभिन्न अंग है। इसके अतिरिक्त स्थानीय तौर पर अलग-अलग क्षेत्रों में अनेकों विशेष पकवानों का यह हिस्सा है। भोजन में इसका उपयोग घी या तेल में तलकर किया जाता है, क्योंकि तलने या भूनने के बाद ही यह भोजन में गंध और स्वाद ठीक से छोड़ पाता है। इसको स्थानीय बाजारों और ऑनलाइन स्टोर से खरीदा जा सकता है। इसके 50 ग्राम का मूल्य 100 रुपये से शुरू हो जाता है। आज दूसरा हमारे पास है ये पत्थर का फूल, जिसको उत्तर प्रदेश से खरीदा गया है। ये उत्तर प्रदेश में एवरीडे भोजन का हिस्सा नहीं है, परंतु विशेष समारोहों के पकवानों में इसका उपयोग किया जाता है। ये मुख्यतः उत्तराखंड में चीड़ और देवदार के पेड़ों पर उग जाता है और वहाँ पर इसकी अनेकों किस्में भी पाई जाती हैं और वहीं से ये आसपास के क्षेत्रों में बेचने के लिए लाया जाता है। ये जो आपके सामने है इसका वैज्ञानिक नाम पमेलिया परलेटा है। इसको कई स्थानों पर छदीला नाम से भी जाना जाता है। यह भी पहले वाले पत्थर के फूल की तरह परमेलेसीआई परिवार से है। ये वाले पत्थर के फूल यानी कि परमोट्रेमा परलेटम उत्तराखंड में नहीं पाए जाते हैं। वैसे वहाँ परमोट्रेमा की अनेकों जातियाँ पाई जाती हैं, जिसमें परमोट्रेमा टिंक्टोरम और परमोट्रेमा रेटिकुलेटम मुख्य हैं, जिनका उपयोग मसाले की तरह किया जाता है। इसकी गंध और स्वाद भी फूलों के समान है। यह आपको स्थानीय बाजारों में ही मिल पाएगा। इसके 50 ग्राम का मूल्य 50 से 60 रुपए से शुरू हो जाता है। यह है पश्चिमी घाट के पत्थर के फूल और ये है उत्तराखंड के पत्थर के फूल। यहाँ आप इन दोनों का ऊपरी तौर पर अंतर देख सकते हैं।
इन दोनों का रंग लगभग एक समान है, परंतु ये वाला पत्थर का फूल दूसरे की तुलना में पत्तों की तरह थोड़ा पतला है। ये वाले पत्थर के फूल का स्वाद और गंध थोड़ी तेज होती है इसकी तुलना में, और इन दोनों का उपयोग ही मसालों की तरह पकवानों में किया जाता है। हम आशा करते हैं कि आज के हमारे इन दोनों पत्थरों के फूल की यह झलक आपकी Everyday Life में ज़रूर उपयोगी रहेगी। Thanks for watching and keep enjoying our everyday life.